Hello my dear students, our today's topic is starting verb it which is lesson number 7 from your computer book part 1 If आपको वीडियो पसंद आता है, so वीडियो को लाइक कीजिए अगर आप चैनल पर नए है, तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए इससे होगा क्या, इससे होगा ये कि मेरा कोई भी न्यू वीडियो आएगा तो आपको सबसे पहले notification मिर जाएगी, okay, so let's start Okay, so this is your chapter, see, starting word pet which is lesson number 7 अब एक बात और मैं बता देती हूँ, chapter स्टार्ट करने के पहले और ये last time, ठीक है, मैंने पहले भी बताया है, अब दुबारा फिर बता रही हूँ कि अब आप ये मस सोचिए, कि माम सीधा कैसे lesson 7 पर आ गई ठीक है ना बेटा, वो इसलिए आ गए, क्योंकि जैसे आपको पता है कि 30% जो सलेबस से हमें क्या less करना था ना, so जो chapter मुझे important लगे आपके हिसाब से, सो मैं वही वही करा रही हूँ if, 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 if आपका मन है और आप पढ़ना चाहते हो, बाकी के chapters भी तो आप मुझे comment box में comment करके जरूर बताईए, मैं उसमें वीडियो बना दूँगी आपके लिए, ठीक है ना ये फिलाल क्यों, अभी 7 में क्यों आ गई में इतना जल्दी, क्योंकि ये आपके exam के लिए, ये ज़्यादा important है, ठीक है ना but, अगर आपको अपने book में देख लो आप, या फिर आपको ऐसा कोई भी topic है computer का, जो आप पढ़ना चाहते हो मुझे तो आप मुझे क्या करोगे, comment box में comment करके, please मुझे बता दीजेगा, so मैं उस पर video बना दूँगी, अभी हम क्या कर रहे हैं, अभी हम अपना syllabus कंप्टीट कर रहे हैं, क्योंकि हमने exam देना है, ठीक है ना, उसमें जो जो आएगा, उसमें जो important है, अभी फिलाल मैं आपको व और अभी है, मैंने लास्ट टाइम बता रही हूं कि 30% सिले बस लेस किया था, इस वज़े से अब मैं सिधा 7 में आ गई, ठीक है, so कोई अपने मन में डाउट मत रखिएगा, कि ऐसा कैसे अचानक से, ठीक है ना, 4 चैप्टर से सिधा कैसे 7 में हम आ गए, so इस वज़े से आ पार्ट 1, पार्ट 2, पार्ट 3, एक्स एक्सरा है ना, पार्ट में अपना चैप्टर जो है, वो कमटीट करते हैं, okay, so सीधा आ जाते हैं हमारे चैप्टर में, okay, which is starting wordpad, ठीक है, so अब इस चैप्टर में हमें पढ़ना क्या है, basically wordpad के बारे में पढ़ना है, अब wordpad होता क्य है, इसका starting क्या है, क्या नहीं, यह सब आपको चैप्टर में पता चल जाएगा, so फटा-फट से start करती हूं, okay, let's start, okay, so हम wordpad का introduction देखते हैं, chapter start हो रहा है, so basic सी बात है कि क्या है, सबसे पहले हमने उसका, उसके बारे में जाने कि उसका introduction क्या होता, wordpad क्या होता है, इसमें ह करते हैं, ठीक है, so मैं क्या कर रही हूं, मैं अभी यह read कर रही हूं, पूरा paragraph, ठीक है, so please बिटा, ध्यान से वीडियो को पूरा देखना, ठीक है, बीच में skip मत करना, वीडियो को पूरा देखना, तभी साही चीजन समझ में आएंगी, वीडियो छोड़ दोगे, तो आपक documents, unlike notepad, wordpad document, include rich formatting and graphics, the formatting option like highlighting text, bullets, line breaks, inserting picture, etc, make wordpad a powerful tool, okay, तो अब इसका meaning क्या होता है, यहाँ पे इसका meaning यह हुआ, कि wordpad क्या है, एक text editing program है, ठीक है, wordpad में हम करती क्या है, notepad की तरह क्या, अबना, जो भी हमें text लिखना होता है, type करना होता है, किसमें करते है, wordpad में, ठीक है, MS word सबको पता है, न, क्या करते हो, इसमें, document create करते हो, typing करते हो, करते हो न, so, it is used to create and editing, added documents, document को create कर सकते है, इसमें, ठीक है, देखो, document को edit कर सकते हैं create कर सकते हैं ठीक है? unlike notepad ठीक है न? notepad notepad जानते हो न? उसमें भी हम ऐसा ही कुछ करते हैं ठीक है? documents, wordpad documents include rich formatting and graphics अब wordpad में क्या होता है? यह जो wordpad होता है wordpad में क्या होता है? कि इसमें हमें और option क्या मिलते हैं? rich formatting मतलब अच्छी अच्छी formatting मिलती है ठीक है? formatting का मतलब इसमें हम अपना और भी चीज़े इसमें इंक्लूड कर सकते हैं कि हमें किस format में चाहिए बहुत सारे इसमें options रहते हैं graphics रहता है wordpad में ठीक है न? so the formatting option like a formatting option में क्या क्या जाता है? like highlighting text अगर हम किसी text को highlight करना चाहते हैं जादा अच्छी से दिखाना चाहते हैं ठीक है? bullets वगेरा लगा देना line breaks inserting picture अगर हमें कोई picture insert करनी है तो हम wordpad में कर सकते हैं ये सब चीजें हम wordpad में कर सकते हैं इसलिए जो wordpad होता है एक powerful tool होता है ठीक है न? formatting हमें अच्छी अच्छी करने को मिलती है wordpad में हम जितना attractive हो सकता है अपना document को उतना attractive बना सकते हैं उसमें बहुत अच्छी अच्छी editing कर के ठीक है न? इसमें बहुत सारे option होते हैं आपको bold में कर लो letters को highlight करो colors मिल जाते हैं bullets मिल जाती हैं आपको inserting picture वाला option रहता है picture insert कर सकते हो ठीक है न? अपने documents में ओके? अब समझ में आया कि wordpad में करते क्या है? ठीक है? ओके? अब हम आजाते हैं इसके features में ठीक है न? कि wordpad में हमें features कौन कौन से मिलते हैं? ओके? फिर जो आपको ये सामने ये दिख रहे हैं ये भी मैं ये दोनों आपको figure explain कर दूँगी ठीक है? चलो, सो अब हम आजाते हैं किसमे? features में, ओके? I hope ये मैंने और जूम किया, ठीक है? इसमें आपको features और clear दिखेंगे ठीक है? दिख रहा होगा ना? सारे features अब देखो It has the following features first, first type any text line, letters, notice, etc सबसे पहला क्या है? जाहिर सी बात है ये wordpad है क्या कर सकते हो? इसमें आप typing तो करी सकते हो ठीक है? आपको कोई letter लिखना है आपको कोई notice लिखना है आपको कुछ भी लिखना है ठीक है? वो आप इसमें typing कर सकते हो, लिख सकते हो ठीक है ना? ओके now second save the data for future use आप इसमें data को save कर सकते हो future use के लिए कैसे कि आपने कोई data बनाया, कुछ भी document create किया और आपको लगता है कि हाँ इसका मुझे future में use हो सकता है आप क्या है? आप इसको save कर सकते हो ठीक है ना? डेटा को इसमें save हम कर सकते है और फिर जब हमारा मन किया जब हमें उसका need है तो हमने क्या कर लिया? हमारे पास data available होता है हमारे wordpad में ठीक है? तो हम ऐसे बार बार create नहीं करना पड़ता है हमने एक बार बना के उसको save कर दिया फिर हम जब चाहेंगे वो हमें मिल जाएगा ठीक है ना? ओके ना थर्ड ब्यूटिफाइ दा टेक्स यूजिंग डिफरेंट कलर्स टेक्स साइस ओके तो अपने टेक्स्ट को आप और भी ब्यूटिफाइ कर सकते हो और भी ब्यूटिफुल बना सकते हो कैसे बना सकते हो इसमें आपको डिफरेंट डिफरेंट कलर्स मिलते हैं ठीक है ना? टेक्स्ट टेक्स्ट रहते हैं डिफरेंट डिफरेंट फॉर्मिट में और क्या रहता है? साइज रहता है क्या कि आपको कितने साइज में आपका जो टाइब कर रहे हो, किस साइज में होना चाहिए, कहां पर आपको इंक्रीज कर चाहिए, कहां पर बादु हुआपे पःक्रीज करना, कितना कम रखना, जाधा रखना, यह आप अपने अकॉर्डिग उसमें कर सकते हो कि आपको यह वाला text bold रखना है, इसमें ये वाला हमें color करना है, so ये हम क्या, ये हम इसमें wordpad में कर सकते हैं, ठीक है ना, ये हमने option रहता है, ठीक है ना, okay, now fourth, letter styles and effects, अब इसमें क्या रहता है, बहुत सारे styles and effects रहते हैं, जो भी हम type करते हैं, तो उसको हम बहुत ही attractive बना सकते हैं in styles और effect वगएरा जो रहते हैं उनकी helps से, okay, now next, insert pictures, picture insert कर सकते हैं, आपने कोई document बनाया आपको चाहिए कि, यार मैं मुझे इसमें एक picture भी insert कर नी है, ठीक है ना, तो हम इसमें क्या कर सकते हैं, picture भी insert कर सकते हैं, okay, next take multiple printouts और हम क्या कर सकते हैं, हमारा document हमने create कर लिया, हमारा document create हो गया, उसके बाद क्या है, हमें चाहिए, यार कि हमें इसका printout चाहिए, ठीक है, hard copy चाहिए, हमें इसकी, हमें इसका printout चाहिए, तो क्या है हम multiple printout एक time पे निकाल सकते हैं, ऐसा नहीं टेक्स पॉरा डिटेल में बताऊंगी। ठीक्स से पड़ना आपको पूरा अम्हें पीस्ट करना राय। ठीक है ना, so हम इसमें easily कर सकते हैं मैं आपको सब पूरा detail में बताऊंगी प्लीज ध्यान से पढ़ना आपको पूरा MS Word चलाते आने लगेगा ठीक है ना, पूरा word pad आप बहुत अच्छे चलाओगे बस आप condition यह है कि जितने भी part बताती हूँ वो आपको और मेरे पूरे वीडियो जितने भी बना रही हूँ बेटा मैं बहुत detail में बनाती हूँ वरना 5 minutes में वीडियो बना के मैं भी खतम कर सकती हूँ बट मैं चाहती हूँ कि एक एक चीज आपको clear होनी चाहिए और जिसके घर में system है तो तो please करके देखो आपके पास बहुत अच्छा time है घर में हो आप आप computer चलाना बहुत easily सीख जाओगे इतनी कम age में so please बेटा उसका advantage थोड़ा लिया करो है ना कि हम पढ़ रहे हैं और plus हमारी mam ही हमें पढ़ा रही है जो हमें school में पढ़ाती है वो ही आपको पढ़ा रही है और आप घर में क्या इसकी practice करके सीख सकते हो अब आपको इससे दादा क्या चाहिए ठीक है ना और कोई doubt होता है तो comment box में comment किया करो ठीक है ना so please बेटा इस जो भी आपको time मिल रहा है उसका थोड़ा सा फाइदा उठाईए आप लोग और पढ़ाई कीजिए वीडियो उसको बहुत अच्छे देखिए और बार बार देखिए ताकि आपको बिलकुल concept clear हो जाए ठीक है और इसको please जिसके घर में सिस्टम है बार बार कहती हूँ apply करो practice करो ठीक है now next modify the text while typing और after typing the whole text अब हम क्या कर सकते है टेक्स को modify भी कर सकते है modify का meaning क्या होता है कि अगर हम अपना text लिख रहे हैं ठीक है typing कर रहे हैं अब हम को चाहिए कि यार हमें कुछ changes करना है थोड़ा सा modifiers को हम कर देते हैं so हम अपनी typing के दोरान और अगर हमारा पूरा text complete हो जाता है पूरा document create हो जाता है उसके बाद भी हम चाहते हैं कि हरे यार हमें थोड़ा यहाँ पर यह कर लेना चाहिए यहाँ पर यह editing कर लेनी चाहिए so हम वो भी कर सकते हैं ठीक है ना जो भी हमने हमारे according हम changes करना चाहते हैं ना हम कर सकते हैं ठीक है ना modify कर सकते हैं अपने text को typing के दोरान और पूरा जो भी text है जो भी सब कुछ है पूरा सब create होने के बाद भी ठीक है ना समझ आया इसमें इतने सारे फीचर्स हैं आपको ठीक है ना चलो अब मैं आपको क्या बताती हूँ अब बतारी हूँ जो आपको ये figure है आपे ठीक है इनको ध्यान से देखेंगे हम तो पहले एक देखते हैं ठीक है चलो figure 7.1 ये आपको दिख रहा है ना figure 7.1 starting wordpad अब ये ध्यान से देखना आप लो कि इसमें क्या है ठीक है ना चलो ओके so I hope बिटा आपको clear यहाँ पे दिख रहा होगा ठीक है ना अब यहाँ पे आप देखिए ध्यान से तो यहाँ पे क्या numbering है number 1, 2, 3 and 4 ठीक है अब ये किस चीज की लिए है और ये जो पूरा ये figure बना हुआ है so ये हमें किस लिए यहाँ पे बनाया है क्यों यहाँ पे हमें दिख रहा है ये ठीक है और ये numbers क्यों लिखे हुए है तो बिटा अब आपको करना क्या है आपको करना ये है कि आपको wordpad चलाना सीखना है ठीक है wordpad चलाना सीखना है ना so wordpad चलाने के सबसे पहले अगर हम कोई भी चीज को सीखना चाहते है कोई भी चीज अगर हम उसको करना चाहते है तो सबसे पहले हमें क्या need होती है सबसे पहले हमें तो यही पता होने चाहिए कि हमें मिलेगा कहा wordpad computer system इतना सारा कुछ होता है इसमें यह हमें मिलेगा कहा सबसे पहले तो यही बात है कि हमें wordpad धूनना है ऐसे सामने रखा हुआ wordpad नहीं मिल जाएगा हमें कि हमने system on कि और wordpad हमारे सामने हमें दिख रहा है वो अलग बात है कि किसी ने उसको desktop में लाकर रखा है तो आपने सीधा desktop में double click किया icon पर और सीधा वहाँ पहुँच गए वो अलग बात है ठीक है ना but आपको पूरी process के साथ पूरे steps को follow करने के बाद ये मिलेगा कहाँ so वो हमें जाना जरूरी है पहले ठीक है direct desktop में लाना वो तो बात की बात होती है वो हम सीखेंगे बट पहले क्या है कि हमें actually इसकी जगे कहा है हमें मिलता कहा है ठीक है तो ये step किसलिए है ये step 1, 2, 3 and 4 wordpad को find करने के लिए है कि computer में हमें wordpad मिलेगा कहा ठीक है तो अब मैं आपको वो बताने वाली हूँ अब step number 1 ये है आपका step number 1 click on start button clear दिख रहा है ना ये लिखा हुआ है click on start button so आपको बहुत अच्छे से पता है ये जो button होती है ये वाली button ये बटन हमें यहां भी दिख रही है ये एक ही screen है ठीक है ना ये मैं सोचना कि अलग-अलग है अलग-अलग नहीं है ये एक ही है ठीक है ना so ये button क्या होती है ये button होती है start button मैं फिर से zoom करके बहुत अच्छे मैंने 50 बार बताया है आप लोगों को फिर बता रही हूँ ये जो button होती है इसको कहते है start button कौनसी button start button दीक है okay सबसे पहले क्या करना है हमें first step हमारा यही है कि हमें start button में click कर देना है okay now then क्या करना है step number two step number two में आ जाते हम क्या लिखा है choose all programs choose all programs जैसे आप start button में click करते हो जैसे आपने start button में click किया आपके पास ये option आ जाता है क्या option आ जाता है ये आपको दिख रहा है है आपे all programs ऐसी एक list open होती है सिर्फ आपको all programs नहीं मिलेगा पूरी एक लंबी इसे list open होगी वो की आपको picture में पूरा नहीं दिखाया है आपको कहां ध्यान देना है all programs में ठीक है जो की ये लिखा हुआ है ठीक है all programs में क्या करोगे आप click कर दोगे first आपने start button में click किया second आप कहां click करोगे all programs में कर दिया कर दिया ना okay now third अब third देखो उसके बाद क्या होगा first second हो गया जैसे आप all programs में click करोगे जैसे ही आप all programs में click करोगे उसके बाद क्या होगा all program में आपको एक option मिलेगा क्या accessories यहाँ पे लिखा है आप इंडिकेट कर रहा है ये third number में ठीक है तो accessories आपको ऐसे एक list आपके पास ऐसे open हो जाएगी वहाँ पे आपको accessories लिखा हुआ मिलेगा जो कि यहाँ पे हमें ऐसा दिख रहा है तो क्या करना है मैं accessories को choose करना है जैसे आप ये करोगे आपको क्या show होने लगेगा यहाँ पे देखो see यहाँ पे आपको दिखा क्या दिख रहा है wordpad ठीक है ना दिखा wordpad click on wordpad जैसे आप यहाँ क्लिक कर दोगे आपका wordpad open हो जाएगा फिर हमें जो भी करना है wordpad में करना है ठीक है फिल से एक बार revise करा देती हूँ सबसे पहले क्या करना है start button में क्लिक करना है आपको उसके बाद all programs में आपको क्लिक करना है जैसे आप start button में क्लिक करोगे आप को यह option मिल जाएगा यहाँ पे आपको all programs में क्लिक करना है यह आपका second step third step में जैसे आप all programs में क्लिक करोगे आपको एक option all मिलेगा accessories series आपने वहाँ पे इसको चूज करना है and last आपको wordpad मिल जाएगा wordpad में आपको click कर देना है जैसे आप wordpad में click कर दोगे आपके सामने wordpad open हो जाना है ठीक है ना बिटा so यहाँ पे हमारा आज फिर एक new chapter start हो गया है अब इसके भी हम parts करेंगे और यह chapter जादा बड़ा नहीं है यह chapter 7 chapter चोटा ही है ठीक है तो यह हमारा 4 से 5 पार्ट में complete हो जाएगा ठीक है ना और अभी क्या है यह wordpad का starting है फिर lesson 8 में हम इसका editing पढ़ेंगे फिर 9 में इसका formating पढ़ेंगे that means पूरा wordpad हम सीख जाएंगे इस class में जिस आप class 3 में हो class 3 में आप पूरा wordpad सीख जाओगे ठीक है ना so अभी तो यहाँ पर starting ही है ठीक है लेकिन अब हमको आगे जितना भी पढ़ना है 8 chapter में 9 chapter में हमें wordpad के बारे में ही पढ़ना है ठीक है तो पूरा हमने wordpad ही पढ़ना है तो आज तो वह शुरुवात है ठीक है ना so lesson number 7 में सिफ क्या है सिफ starting ही है starting wordpad ठीक है ना उसके बाद बहुत सारे function है tools हैं वो हम पूरा cover करेंगे आपको इतना भी doubt कहीं रहने ही नहीं दूंगी ठीक है आपको पूरा wordpad चलाते आएगा आप बोलोगे वाओ घर बैटे हमने wordpad चलाना सीख लिया ठीक है ना चलो so यहाँ पर part 1 finish होता है next video में मिलूँगी part 2nd के साथ ठीक है ना उसमें हम अब आगे देखेंगे कि और हमें इसमें करना क्या क्या है ठीक है so वही बात है ना थोड़ा थोड़ा करके खाना खाना चाहिए ना एक बार में पूरा खाना ऐसे digest नहीं होता है तो आज हमने थोड़ा introduction जाना कैसे start करते हैं कैसे wordpad को खोलते हैं ओपन करते हैं आज पहले वो जाना ठीक है अब हम इसका next part में और आगे detail में पढ़ेंगे औ अगर आप नए हैं और प्लीज शेर कीजिए जिससे बाकी लोग भी क्या गर पाएं पढ़ पाएं ठीक है ना ओके ना बाबाई टेक किया थैंक्यू सो मच मिलते नेक्स वीडियो में